गाइस देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं करेली बिल्कुल नए तरीके से। तो सबसे पहले हमें इसे अच्छे साफ पानी से वॉश कर लेना है। फिर इसका हल्का हल्का सा छिलका निकाल लेंगे और कट करके इसे कुछ टाइम के लिए नमक लगाकर धूप में रख देंगे। तो चलिए पहले इसे कट कर लेते हैं। करेली अच्छे से हमने कट कर ली है और अब हम इसे थोड़ा टाइम धूप में रख देंगे नमक लगाकर, और थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देंगे इसी में। कुछ टाइम तक धूप में रख देंगे इसे। इससे क्या होता है कि इसका जो कड़वापन होता है वो निकल जाता है। दस से पंद्रह मिनट के लिए हमको रखना है इसको धूप में नमक लगाकर। पंद्रह मिनट धूप में रखकर हो चुके हैं और अब हम इसे अच्छे से साफ पानी से दो से तीन बार वॉश कर लेंगे ताकि इसका कड़वापन निकल जाए अच्छे से। करेले को अच्छे से हमने वॉश कर लिया है तीन पानी से और इसका सारा पानी भी निचोड़ कर निकाल लिया है। तो अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए, जिसके लिए हमने ये कढ़ाई चढ़ा दी है। तो कढ़ाई में अब हम तेल डाल देंगे। चार चम्मच तेल डाल दिया है हमने इसमें और तेल के गर्म होते ही हमें करेले को फ्राई कर लेना है। तेल देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हम डाल देंगे इसमें करेली। इस तरह से सारी करेली साथ में ही डाल देनी है। हल्का मसाला डालकर हम हल्के मसाले वाली करेली बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है और कड़वी बिल्कुल नहीं होती। तो आप भी जरूर एक बार ट्राई करिएगा। इस तरह से थोड़ा टाइम तक हमें चलाते रहना है, गुलाबी होने तक हमें करेली को फ्राई कर लेना है। फ्लेम को हाई रखेंगे। करेली का सारा पानी हमें निकाल देना है ताकि वो तेल में अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। देखिए एक तरफ ये हमारी करेली फ्राई हो रही है और और दूसरी तरफ देखिए हमने ये चार प्याज कट करके रख लिए, लहसुन अदरक का पेस्ट भी बना लिया है। तो इसके फ्राई होते ही हमें मसाला तैयार करना है। हल्का मसाला ही डालेंगे इसमें हम। तो इस तरह से कुछ टाइम तक हमें चलाते रहना है ताकि हमारी करेली जो है तो वो बढ़िया से गुलाबी गुलाबी फ्राई हो जाए। बिल्कुल नए तरीके से बना रहे हैं।
देखिए ये करेली जो है तो बढ़िया से फ्राई हो चुकी है, हल्की गुलाबी, तो इसे हम निकाल लेंगे। अब फ्लेम को स्लो कर लेना है और इस तरह से प्लेट में निकाल लेना है। देखिए सारी करेली हमने तेल से निकाल ली है, कितनी बढ़िया से फ्राई हुई है। और अब हमें इस बचे हुए तेल में ये प्याज डाल देनी है। प्याज हम थोड़ा ज्यादा यूज कर रहे हैं, अगर आप चाहें तो कम डाल सकते हैं। प्याज ज्यादा डालने से क्या होगा कि करेली में जो है तो टेस्ट भी बढ़ जाएगा और कड़वापन भी कम ही लगेगा, इसलिए हम लोग प्याज ज्यादा ही डाल रहे हैं। और कुछ टाइम तक इसी तरह से हाई फ्लेम कर कर प्याज को भी हम फ्राई कर लेंगे गुलाबी होने तक। देखिए प्याज भी गुलाबी हो चुकी है और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और इसे थोड़ा कलर देंगे। और ये डाल देंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे भी थोड़ा टाइम इस तरह से फ्राई कर लेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू आने वाली है। तीन हरी मिर्च डाल देंगे। फ्लेम को थोड़ा स्लो कर देंगे। और ये देखिए हमने आम की सूखी खटाई थोड़ा टाइम के लिए भिगो दी थी, तो अब इसे हम डाल देंगे इसी में। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा और डाल देते हैं, आधे चम्मच गरम मसाला पाउडर। सारी चीजों को हमें इस तरह से मिला लेना है। एक टमाटर कट करके डाल देंगे।
थोड़ा पानी डाल देंगे ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। फिर से इस तरह से चला देना है हमें और थोड़ा टाइम तक मसाले को हमें पकने देना है। ढक्कन बंद कर देंगे हम। मसाला देखिए कितना बढ़िया से पक चुका है। तो अब इसमें हम फ्राई की हुई करेली डाल देंगे इस तरह से और इसे अच्छे से चला देना है इस तरह से। और थोड़ा सा पानी डाल देंगे प्लेट को धोकर, ताकि करेली जो है तो अंदर से सॉफ्ट और मुलायम बने बढ़िया सा। तो देखिए स्लो आंच करके हमें करेली को कुछ टाइम तक पकने देना है इसी तरह से। बढ़िया से करेली पक चुकी है और कुछ टाइम तक अभी इसी तरह हमें भूनते रहना है। तो नमक हमने कम ही डाला था करेली को वॉश करने के टाइम पे, तो नमक अब डाल देंगे थोड़ा सा। आधे चम्मच मैंने नमक यूज किया है स्वादानुसार। और इस तरह से मिलाकर फ्लेम को स्लो करके थोड़ा टाइम तक हमें इसी तरह भूनते रहना है करेली को इस तरह से। देखिए कितनी बढ़िया से करेली बनकर तैयार हो चुकी है, बहुत ही टेस्टी बनी है और कड़वापन तो बिल्कुल ही नहीं है। तो अब इसे हम सर्व करेंगे। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनी हुई है करेले की सब्जी, बिल्कुल नए तरीके से बनाया है, तो आप भी जरूर एक बार ट्राई करिएगा। देखिए थोड़ा हरा धनिया डाल देंगे इसमें। तो प्लीज़ गाइज, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए बाय बाय।